हाय गाइस, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कार्नॉफ मैप के बारे में, यानी कि K MAP क्या होता है। K map is a systematic method for simplifying and manipulating Boolean expressions. It is generally use to simplify Boolean functions, यानी कि K MAP का यूज़ करके आप सिंप्लीफाई कर सकते हैं बूलियन एक्सप्रेशन को या फिर बूलियन फंक्शन जिसे हम लोग कहते हैं। ओके, अभी तक देखिए हम लोगों ने देखा है कि किस तरीके से आप किसी एक्सप्रेशन को, किसी बूलियन एक्सप्रेशन को लॉज का, लॉज को यानी कि बूलियन अलजेब्रा के जो लॉ हैं उनको अप्लाई करके उसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं, उनको सिंप्लीफाई कर सकते हैं। लेकिन यहाँ एक और तरीका हमारे पास है जो कि K MAP का तरीका कहलाता है, उसके थ्रू भी हम लोग बूलियन एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई कर सकते हैं। जनरली इसका यूज़ तब किया जाता है जब आपके वेरिएबल्स जो है बहुत बड़े हो, जब आपके टर्म्स बहुत बड़े हो, जब आपका एक्सप्रेशन बहुत बड़ा हो, तो हम लोग K MAP का यूज़ करते हैं जिससे कि हमें आसानी होती है उनको सिंप्लीफाई करने में। K map is tabular representation of Boolean function, यानी कि K MAP क्या है, K MAP टेबुलर रिप्रेजेंटेशन है बूलियन फंक्शन का या फिर बूलियन एक्सप्रेशन का। Karnaugh map is a method used to simplify equations. The Karnaugh map is visual technique that allows you to generate grouping of terms that can be combined with a simple visual inspections. Okay, ये सारे डेफिनेशन है, किताबी डेफिनेशन है। ऊपर के दो डेफिनेशन जो हैं वो इजी है और नीचे का जो है <laughs> लास्ट वाला वो थोड़ा सा आपको टफ पड़ेगा समझने के लिए, बट जो चीज़ें समझनी चाहिए थे वो चीज़ें आप अभी तक समझ चुके हैं। ठीक है, सो अगर एग्जाम में आता है तो आपको ये सारी चीज़ें लिखनी पड़ेंगी, K MAP का डेफिनेशन अगर लिखने के लिए आता है तो। ठीक है, आगे के आने वाले वीडियोस में हम लोग देखेंगे कि किस तरीके से आप टू वेरिएबल्स का, जैसे कि इस K MAP का मतलब क्या, K MAP का यूज़ आप तब करते हैं जब आपको कोई एक्सप्रेशन को सिंप्लीफाई करना हो। तो आगे आने वाले वीडियो में हम लोग देखेंगे किस तरीके से आप अगर आपका जो एक्सप्रेशन है उसमें टू वेरिएबल है, मतलब ए बी लिखा हो सिर्फ, तो उसको, उसके लिए क्या प्रोसेस है उसको सिंप्लीफाई करने का, या फिर अगर तीन वेरिएबल है तो उसको क्या है, चार वेरिएबल है तो उसके लिए क्या है। ठीक है, वो सारी चीज़ें हम लोग देखेंगे। ठीक है, ठीक है, K MAP का यूज़ करके कैसे आप सिंप्लीफाई कर सकते हैं किसी एक्सप्रेशन को। सबसे पहले हम लोग टेबल बनाते हैं। K MAP का टेबल बनाया जाता है, उस मतलब जैसे कि आपका एक्सप्रेशन रहेगा, एक एक्सप्रेशन आपको दे दिया जाएगा, उस एक्सप्रेशन को देखकर, उसके वेरिएबल को देखकर, नंबर ऑफ वेरिएबल्स को देखकर उसके अकॉर्डिंग टेबल बनाया जाता है। जैसे कि टू वेरिएबल तो टू वेरिएबल का टेबल बनेगा, थ्री वेरिएबल तो थ्री वेरिएबल का टेबल बनेगा, फोर वेरिएबल है तो फोर वेरिएबल का टेबल बनेगा, फाइव वेरिएबल तो फाइव वेरिएबल का टेबल बनेगा। सो नंबर ऑफ वेरिएबल्स के अकॉर्डिंग टेबल यहाँ बनाया जाता है। ये मेरा पहला स्टेप है। ठीक है, देन टेबल को फिल किया जाता है, टेबल, टेबल को फिल किया जाता है उसके एक्सप्रेशन के अनुसार उसको फिल किया जाता है, टेबल को फिल किया जाता है वन से सॉफ्ट फॉर्म में।
ये डिटेल में हम लोग बात करेंगे, फिर सिर्फ हम लोग पॉइंट वाइज यहाँ देख रहे हैं। उसके बाद टेबल में जो आपने फिल किया हुआ है, अगर सॉफ्ट फॉर्म में तो वन से फिल किया होगा तो वन, उस वन को ग्रुप करना पड़ता है। ग्रुपिंग हमेशा टू टू दी पावर में होता है, मतलब या तो फोर का टू का ग्रुप होगा या फिर फोर का होगा या फिर एट का होगा, फिर सिक्सटीन का होगा, इस तरीके से ग्रुपिंग होता है। ये भी हम लोग डिटेल में देखेंगे। देन आपको ग्रुपिंग करने के बाद सिंपल एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन, मतलब जो सिंप्लीफाई करके आपका एक एक्सप्रेशन बनेगा वो एक्सप्रेशन हमें बनाना है। देन अगर क्वेश्चन आपसे कहता है कि आपको सर्किट भी बनाना है, उस जो अपने जो अपने लास्ट डेट दिन आपका जो सिंप्लीफाई करके जो आपका एक्सप्रेशन आया हुआ है उस एक्सप्रेशन का आपको सर्किट भी बनाना है, तो आपको सर्किट भी बनाया, बनाना पड़ेगा अगर आपका क्वेश्चन पूछा जाता है तो। लेकिन बेसिकली सिंप्लीफिकेशन के लिए यहीं तक है, यानी कि एक्सप्रेशन को सिंपल एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन आपने लिख दिया, बस आपका काम खत्म। देख लीजिए ये यूनिवर्सल स्टेप नहीं है। यूनिवर्सल स्टेप कहने का मतलब ये नहीं कि यूनिवर्सल स्टेप कहने का मेरा ये मतलब है कि कुछ चीज़ें और इसमें इंक्लूड हो सकती हैं, कुछ चीज़ें इनमें से इनमें से हटाई भी जा सकती है। ठीक है, तो अकॉर्डिंग टू जैसे हमें जिस तरीके से हमें क्वेश्चन मिलता है उसी के अनुसार हम लोग स्टेप्स जो है फॉलो करते हैं। ठीक है, तो ये यूनिवर्सल मेथड नहीं है सिंप्लीफाई करने का K MAP के थ्रू, इसमें कुछ चीज़ें और इंक्लूड की जा सकती हैं। जैसे कि अगर आपको मीन टर्म मैक्स टर्म में दिया जाएगा आपका एक्सप्रेशन, तो फिर आपको पहले ट्रूथ टेबल बनाना पड़ेगा, देन आप टेबल बनाएंगे, देन उसको फिल करेंगे, देन ग्रुप करेंगे, देन सिंपल जब उसमें एक स्टेप और इंक्लूड हो जाता है फर्स्ट में कि आपको ट्रूथ टेबल बनाना पड़ेगा। ओके, सो ये यूनिवर्सल मेथड नहीं है, लेकिन मैंने ऐसे ही स्टेप वाइज दिखाने के लिए आप लोगों को कि ये सारी चीज़ें हम लोग आगे फॉलो करेंगे K MAP में, इसलिए मैंने ये लिख दिया हुआ। ये आपको मे बी बुक में ना मिले, फिर किसी बुक में ना मिले। ठीक है, सो गाइज बस इसको ध्यान में रखना है कि हाँ इस तरीके से है, और इसके, इसका हर एक पार्ट हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे आगे आने वाले वीडियोस में। Till then, thanks for watching.